सबसे पहले आते हैं polynomials किसे कहते हैं, ठीक है। जैसे कि इसके नाम से क्लियर है बेटा, ये दो पार्ट में बढ़ता ही, एक होता है पोली, एक होता है नोमियल्स। पोली मतलब होता है बहुत सारे और नोमियल्स मतलब होता है टर्म्स, यानी कि बहुत सारे टर्म्स से जो मिलकर बनता है उसको बोलते हैं polynomials, ठीक है ना। बहुत सारे टर्म से जो मिलकर बनता है उसे कहते हैं polynomials. तो सबसे पहले तो बेटा ये इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन है कि polynomials कहते किसे। अब थोड़ा और इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये हुआ क्या, ये कितने सारे टर्म्स मतलब क्या हुआ, ठीक है। अब सबसे पहले polynomials जो बनता है बेटा वो बनता है वेरिएबल इनटू कांस्टेंट से मिलकर बनता है। polynomials जो होता है वो आपका क्या बनता है भाई, आपका वेरिएबल और कांस्टेंट से मिलकर बनता है। आप सबको भाई कांस्टेंट के बारे में पता होगा, कांस्टेंट किसे कहते हैं, जो सीमित रहे, जो चेंज ना हो, क्लियर है। और वेरिएबल किसे बोलते हैं, जो चेंज होता रहे। भाई कांस्टेंट क्या था, जिसको जो चेंज ना हो, जैसे कि डिजिट्स। भाई डिजिट्स कभी चेंज होती है? नहीं होती, बट टू है तो टू ही रहेगा, थ्री है तो थ्री ही रहेगा, फोर है तो फोर ही रहेगा, बट वेरिएबल, वेरिएबल चेंज होते हैं। जैसे कि अभी x की वैल्यू वन आई, अगले क्वेश्चन में x की वैल्यू कुछ और आ जाएगी, अगले क्वेश्चन में कुछ और आएगी। तो वेरिएबल क्या होते हैं, वो सीमित नहीं होते, वो चेंज नहीं होते, वो चेंजेबल होते हैं, वो सीमित नहीं रहते। क्लियर है भाई? तो ये होता है वेरिएबल और कांस्टेंट का मतलब। अब डेफिनेशन सुनो polynomials की, ये कहता है it is a combination of a variable and constant. ये वेरिएबल और कांस्टेंट का कॉम्बिनेशन होता है विद सब, विद सम ऑपरेशन, कुछ ऑपरेशन के साथ। वो ऑपरेशन क्या होंगे, या तो एडिशन का ऑपरेशन होगा या तो सब्ट्रैक्शन का ऑपरेशन होगा, यानी कि इसके साथ प्लस माइनस में कुछ होगा। जैसे एग्जांपल ये देखो क्या लिखा है भाई, ये देखो वेरिएबल और कांस्टेंट का कॉम्बिनेशन है विद सम ऑपरेशन, या तो आप प्लस लगाओ या तो आप माइनस लगाओ, सिर्फ दो ही ऑपरेशन, या तो प्लस या तो माइनस। अब प्लस माइनस में कोई भी नंबर लिख दो, कांस्टेंट है। तो ये एग्जाम्पल है आपका polynomials का। क्या बोला मैंने कि ये वेरिएबल और कांस्टेंट का कॉम्बिनेशन होता है बट विद सम ऑपरेशन, कुछ ऑपरेशन के साथ, और वो ऑपरेशन दो होंगे, या तो एडिशन या तो सब्ट्रैक्शन। तो मैंने यहां पर लगा दिया भाई एडिशन और सब्ट्रैक्शन। अब यहां पर कुछ भी होगा, कोई भी कुछ भी हो सकता है, जैसे कि ये एग्जाम्पल, क्लियर है भाई? दूसरी चीज, दूसरी चीज जो वेरिएबल की पावर होनी चाहिए वो याद रखना, वो हमेशा होल नंबर होना चाहिए भाई। यहां पर लिख देता हूं, the power of a variable is a whole number, is whole number. वो हमेशा होल नंबर होना चाहिए, जैसे 0 1 2 3 4 5 इस तरीके से। अगर वेरिएबल की पावर नेगेटिव या मतलब फ्रैक्शन वाली वैल्यू आ गई तो इसका मतलब वो polynomials आपका नहीं है। ठीक है बच्चों, याद रखना, ये मैं आपको नाइन्थ का याद दिला रहा हूं। ठीक है, इसके बाद आता था डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल किसे कहते हैं? डिग्री किसे कहते हैं? The highest power of a variable. जो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर होती है उसको डिग्री कहते हैं। जैसे ये, तो भाई यहां पर हाईएस्ट पावर कितनी है? 2, तो यानी कि यही इसकी क्या कहलाई जाएगी? डिग्री कहलाई जाएगी। भाई ये है ना इसकी सबसे बड़ी पावर, इसमें 1 है, इसमें 2 है, तो सबसे बड़ी पावर तो 2 हुई, तो यानी कि यही क्या होगा आपका डिग्री कहलाया जाएगा। क्लियर है भाई? इसके बाद आता था टाइप्स ऑफ polynomials होता था। अब भाई कोफिशिएंट किसे कहते हैं? अच्छा कोफिशिएंट किसे कहते हैं? कोफिशिएंट, जैसे कि मैंने एक एग्जांपल दिया two x square minus three x plus five, मैंने बोला एक्स का कोफिशिएंट बताओ, तो एक्स का कोफिशिएंट का मतलब होता है कि एक्स के साथ जो नंबर होगा वो उसका कोफिशिएंट कहलाएगा। तो भाई यहां पर एक्स के साथ क्या नंबर है? माइनस थ्री। अगर मैंने बोला एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट निकालो, तो भाई आपका एक्स स्क्वायर के साथ कौन सा नंबर है? 2, तो यानी कि ये किसका कोफिशिएंट होगा? एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा। समझ में आ गया भाई कोफिशिएंट किसे बोलते हैं, डिग्री किसे बोलते हैं, polynomials एक्चुअल में क्या है। ऐसी होता था मेरा types of polynomials. Types of polynomial में सबसे पहला पॉलिनोमियल आता था लीनियर पॉलिनोमियल। भाई लीनियर पॉलिनोमियल किसे कहते हैं? जिस पॉलिनोमियल की डिग्री 1 होती है, जिस पॉलिनोमियल की डिग्री 1 होती है उसे क्या बोलते हैं हम? लीनियर पॉलिनोमियल। जैसे ये एग्जांपल देखो, उसकी डिग्री 1 है तो ये लीनियर पॉलिनोमियल है। जिसकी डिग्री 2 होगी उसे बोलेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। इसका काम आएगा, इसी का काम आएगा इस चैप्टर में, बाकी किसी का काम नहीं है। और क्यूबिक पॉलिनोमियल किसे बोलते थे? जिसकी डिग्री कितनी होती थी? 3 होती थी। जैसे x की क्यूब या x की cube plus two x square plus five x plus six, कुछ भी बोल सकते हो जिसकी डिग्री 3 हो बस। डिग्री का मतलब पता ही है आपको क्या होता है। क्लियर है भाई? तो ये सब हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था। और एक चीज और पढ़ी थी जिसे बोलते थे जीरोस।
याद होगा आपने, x की वैल्यू वन पुट करो, y की वैल्यू निकलेगी, अगर जीरो है तो ये इसका जीरो है, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपको पहले समझाता हूं कि जीरोस किसे कहते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज नंबर 2.1 इसी के ऊपर है, ठीक है। एक बार देख लो इसमें से जो नोट डाउन करने चीज हो। चलो भाई नेक्स्ट टॉपिक है हमारा जीरोस। अब यहां पर जीरोस क्या होता है बेसिकली, देखो जीरोस क्या होता है, सपोज कोई पॉलिनोमियल है, ठीक है ना। अब मुझे बताना है इस पॉलिनोमियल के जीरोस बताने हैं, जैसे कि हम नाइन्थ क्लास में करते थे, ठीक है ना, कि इसके क्या जीरोस हो गए, ठीक है ना। अब कोई भी पॉलिनोमियल है जैसे कि, ठीक है ना, अब मुझे जैसे कि मैंने एक एग्जांपल ले लिया टू एक्स प्लस फाइव, मैंने बोला इसके जीरोस बताओ, ठीक है ना। तो उसका जीरोस बताने के लिए हम क्या करते थे, इसको जीरो के बराबर रखते थे, माइनस पांच, एक्स की वैल्यू आ गई माइनस फाइव बाई टू। तो मैं बोलता था इसका जो जीरोस है वो क्या है, माइनस फाइव बाई टू है। बेसिकली जीरोस मतलब होता क्या है कि x की वैल्यू पुट करने पर अगर y जीरो आ जाए या एफ एक्स जीरो आ जाए, एक ही चीज बोल रहा हूं, तो यानी कि वो उसका क्या कहलाएगा, जीरोस कहलाएगा, ठीक है। अगर मैं यही, अगर मैं x की वैल्यू इसमें पुट कर दूं तो आपका आंसर जीरो आएगा, आप चेक कर लो चाहे, आपका आंसर जीरो आएगा। और मैं कह रहा हूं कोई भी रियल नंबर पुट कर लो, ये कभी जीरो नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, सिर्फ इसी वैल्यू के लिए ये जीरो आएगा। तो दो तरीके से मैं जीरोस को समझाऊंगा, एक एल्जेब्रिकली जैसे ये, और एक आपको उसकी ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन बताऊंगा जीरोस की, ठीक है। मैं क्या बोला मैंने कि x की कोई भी वैल्यू अगर पुट करा और आपका y जीरो बन गया तो यानी कि वही उसका क्या कहलाया जाएगा, जीरोस कहलाया जाएगा, ठीक है ना। जैसे कि ये निकालने का तरीका। अब अगर मैं इसकी ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन में आऊं, ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ जीरोस, अगर मैं ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन में आऊं जीरोस की, चलो मैं इसी का ग्राफ बनाता हूं। तो ग्राफ बनाना आपको आता होगा, क्या करते हैं हम यहां पर वैल्यू पुट करते हैं, कुछ भी वैल्यू पुट कर लो, ठीक है ना। x जीरो पुट करा तो आपका y कितना आएगा, फाइव, ठीक है। x माइनस वन पुट करा तो y कितना आ जाएगा आपका, थ्री। तो उसका ग्राफ बनाओ पहले तो, ठीक है।
चलो आइए, सबसे पहले एक्स जीरो वाई पांच ये रहा, दूसरा एक्स माइनस वन और वाई थ्री ये रहा, ठीक है भाई। तो उसका ये जा रहा है आपका इस तरीके से ग्राफ जा रहा है, ये रहा, देख लो भाई। अब ये वाला जो पॉइंट होगा, ये वाला, ये वाला कौन, ये वाला पॉइंट कौन सा है भाई आपका? आप सबको पता है ये जो लाइन होती है कौन सी लाइन होती है? एक्स एक्सिस की लाइन होती है। ये कौन सी लाइन होती है आपकी? वाई एक्सिस की लाइन होती है। ये जो एक्स एक्सिस वाली लाइन होती है, यहां पर वाई क्या होता है? जीरो होता है। तो उसका मतलब यानी कि यहां पर अगर y zero होता है, अगर मैं y को जीरो पुट कर लूं तो x की वैल्यू कितनी निकलेगी? माइनस दो बटे पांच। तो उसका मतलब ये पॉइंट क्या होगा? माइनस दो बटे पांच होगा। भाई ये तो समझ में आया ना, अगर मैं y की जगह जीरो पुट कर दूं तो x की वैल्यू कितनी आ रही है? ये निकाला है ना मैंने, minus five by two, sorry minus five by two, minus five by two यानी कि माइनस टू पॉइंट फाइव। तो भाई ये यहां पर क्या कहलाया गया था, इसको क्या बोला था मैंने? जीरोस, जो मैंने एल्जेब्रिकली दिखाया था कि जीरोस कैसे निकालते हैं। अब ये ग्राफ में जीरो कहां पर रिप्रेजेंट हुआ? इस वाली लाइन पर, एक्स एक्सिस लाइन पर, एक्स एक्सिस लाइन पर। तो मैं इससे समझा क्या, ठीक है ना, मैं इससे क्या समझा? मैंने आपको अल्जेब्रिकली भी दिखाया जीरोस निकाल के, मैंने आपको ग्राफ से भी बताया ये, ये रस कट कर रहा है, एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, तो यही इसका जीरोस है। मैंने अब ये बताना क्या चाह रहा हूं, मैं सिंपल भाषा में आपको मैंने पहले भी समझाया कि जीरोस मतलब होता क्या है कि जहां पर आपका y zero बन जाए, जिस भी वैल्यू पर, x की जिस भी वैल्यू पर आपका y zero बन जाए वही आपका जीरोस होता है। तो भाई इस ग्राफ में, इस ग्राफ में y कहां पर जीरो बना? इस पॉइंट पर, क्योंकि ये कौन सा लाइन है? एक्स एक्सिस, और एक्स एक्सिस लाइन में y क्या होता है आपका? जीरो होता है, ठीक है ना। तो यानी कि ये y axis को, इस एक्स एक्सिस को कितनी बार कट करा इसने? एक बार कट करा, तो उसके यानी कि कितने जीरोस निकले होंगे? एक, जो कि ये रहा माइनस फाइव बाई टू, ये निकाला मैंने। तो मैं सिंपल भाषा में समझ गया भाई कि नंबर ऑफ जीरोस, अगर मुझे कोई भी, किसी भी, कोई भी ग्राफ आ जाए, अगर मुझे बताने हो उसको कितने जीरोस है, तो मैं सिंपल भाषा में क्या चेक करूंगा कि वो एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है, वो एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है। अगर वो एक्स एक्सिस को एक बार कट कर रहा है तो एक जीरोस, अगर वो एक्स एक्सिस को दो बार कट कर रहा है तो दो जीरोस। समझ में आ गया ना भाई मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? अगर मैं ग्राफ से बोलूं तो ये, अगर मैं किसी पॉलिनोमियल से बोलूं कि इसके कितने जीरोस होंगे वो भी इजी है।
जिस पॉलिनोमियल की जितनी डिग्री होगी उतने ही उसके जीरोस होंगे। जिस पॉलिनोमियल की जितनी डिग्री होगी उतने ही उसके जीरोस होंगे। एक डिग्री है एक जीरोस, दो डिग्री आएगी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आएगा तो दो जीरोस, तीन डिग्री आएगी तो तीन जीरोस। ठीक है, मैं दोनों तरीके से बता दिया। अगर आपको कोई इक्वेशन आ रही है और आपसे बोला जाए कि इसके कितने जीरोस होंगे, क्या होंगे ये नहीं पूछ रहा, कितने होंगे, नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, आप दोनों तरीके से बता सकते हो। इसमें डिग्री से बताना है और इसमें कैसे बताना है कि वो एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है ग्राफिकली। समझ में आ गया भाई कैसे बताना है नंबर ऑफ जीरोस को? ठीक है, तो आते हैं फिर एक्सरसाइज नंबर 2.1 में, इसको एक बार नोट डाउन कर लो। चलो भाई देखना जरा, अब यहाँ पर मुझे क्या बताना है, यहाँ पर मुझे बताना है कि नंबर ऑफ जीरोस बताना है इन ईच केस। ठीक है ना, छह पार्ट है, छह में नंबर ऑफ जीरोस बताना है। तो भाई मैंने क्या बताया था नंबर ऑफ जीरोस का, कि वो एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है, ये कितनी बार कट कर रहा है, जीरो, ये तो कट ही नहीं कर रहा, तो उसके नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, जीरो। ये कितनी बार कट कर रहा है, एक बार। ठीक है, ये कितनी बार कट कर रहा है, एक दो तीन, तीन बार, तो उसके नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, थ्री। ये कितनी बार कट कर रहा है भाई आपका, एक दो, दो बार। ये कितनी बार कट कर रहा है, एक दो तीन चार, चार बार। ये कितनी बार कट कर रहा है भाई आपका, एक दो तीन, तीन बार। तो इस तरीके से आपको क्या बताना है, आपके नंबर ऑफ जीरोस बताने हैं ग्राफिकली।